सर्दियों में सिलेंडर को स्वेटर पहनाना बिल्कुल ना भूलिएगा फ्रेंड, बहुत ही फ़ायदा होगा आपको। और भी टिप्स आपके साथ शेयर करूँगी, आप बने रहिएगा वीडियो में। वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो आज की वीडियो में बहुत ही अच्छी सी खास टिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो आपको काफ़ी पसंद आने वाली है। सबसे पहली टिप्स होने वाली है मेरी नेल पेंट को लेकर। तो नेल पेंट का बहुत ही बढ़िया सा यूज आपको बताने जा रही हूँ और वैसलीन के साथ इसको कैसे यूज करना है वो भी मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो अक्सर होता है क्या, जब भी हम नेल पेंट को लगाते हैं तो होता क्या है ना, जल्दबाजी में जब हम लगाने बैठते हैं ना नेल पेंट को तो वो फैल जाती है, नाखून पे कम लगती है और साइड में ज़्यादा लग जाती है। मेरे साथ तो ये प्रॉब्लम होती है। तो इससे बचने के लिए हमें करना क्या है, लेकिन होता क्या, जब तक हम नाखून पे नेल पेंट लगा के हटते हैं तब तक इस साइड की जो नेल पेंट होती है वो सूख जाती है और हटती नहीं है, जिससे कि नेल पेंट की जो फिनिशिंग होती है बिल्कुल ख़राब हो जाती है। तो अब हमें करना क्या है फ्रेंड, हमें नेल पेंट लगाने से पहले ये जो वैसलीन होती है ना, इसी को हमें अप्लाई कर लेना है नाखून के चारों तरफ, जैसे मैं कर रही हूँ अभी इस तरीके से। तो इस हमें क्यों लगाना है वो भी मैं आपको बताऊँगी। तो जब भी आप नेल पेंट लगाने के लिए जाएं तो नेल पेंट लगाने से पहले सारे फिंगर्स पे अपने इस तरीके से इसे अप्लाई कर लेना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब इसका एक फ़ायदा ये होने वाला है, जब भी आप फिंगर पर नेल पेंट लगाने के लिए जाएंगे तो ये जो नेल पेंट होती है ना, कितनी भी फैल जाए आपके फिंगर पे, कभी भी मतलब कि ये रुकेगी नहीं। केवल जो आपकी नेल पेंट होगी ना वो आपके नेल पर ही रहेगी, यानी कि फिनिशिंग के साथ आपकी नेल पेंट लग के तैयार हो जाएगी। तो अभी यहाँ पर देखिए मैं आपको जान पूछकर अपने नेल के चारों तरफ भी ये नेल पेंट लगा के दिखा देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये नेल पेंट थोड़ी सी फैला दी है। तो अब मैं आपको दिखाऊंगी कि नेल पेंट कितने इजी तरीके से हमारे हाथ पे से उतर जाएगी, यानी कि फिंगर पे से, अंगूठे पे से उतर जाएगी। आप सभी से रिक्वेस्ट है फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि मैंने कितने नेल पेंट ही बाहर निकाल दिए जान पूछकर, ताकि मैं आपको लाइव प्रूफ दिखा सकूँ इस वैसलीन का कमाल। तो देखिए फ्रेंड अभी काफ़ी देर हो चुकी है लगे हुए नेल पेंट को, इतनी देर में तो नेल पेंट हमारी सूख जाती है। अब हम करेंगे क्या, इसे रिमूव करेंगे नेल पेंट को, लेकिन जो आपकी नेल पेंट है ना वो नेल के ऊपर से रिमूव नहीं होगी, जो साइड में है केवल वो ही रिमूव होगी और बहुत अच्छे से रिमूव हो जाएगी, आपको ज़्यादा दिक्कत भी नहीं पड़ेगी। अब हमें लेनी होगी यहाँ पर कॉटन। तो थोड़ी सी रुई मैंने ले ली है, आप हैंकी से भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, लेकिन ये ना कि हैंकी को फिर धोना पड़ेगा। इससे आपके पास कोई पुराना कपड़ा है या फिर इस तरीके से कॉटन है तो वो ले लीजिएगा। और जहाँ पर भी आपने नेल पेंट लगाई है, एक्स्ट्रा लग गई है धोखे से, उसको आप रिमूव कर लीजिए कुछ इस तरीके से जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ। मतलब कि जो आपकी फिंगर पे नेल पेंट लगेगी ना वो आसानी से रिमूव हो जाएगी।
नेल पर नेल पेंट फिनिशिंग के साथ आपको दिखाई देगी। तो देखिए कितना सारा नेल पेंट इस रुई के ऊपर आ चुका है। अब ये हमारी जो नेल पेंट है बिल्कुल फिनिशिंग के साथ यहाँ पे दिख रही है। तो इस तरीके से जब भी आप नेल पेंट लगाएं तो पहले थोड़ा सा वैसलीन लगा लें नाखून के आसपास में, फिर आप नेल पेंट लगाएं। बहुत ही अच्छी सी ट्रिक है, बहुत अच्छे से वर्क भी करती है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, मैं बाकी फिंगर्स पे भी अपने नेल पेंट लगा लेती हूँ। आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है, तो फ्रेंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा जल्दी से। यहाँ पर देखिए फ्रेंड, मेरी नेल पेंट बिल्कुल रेडी हो चुकी है लगकर। इस तरीके से आप नेल पेंट को लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छी सी ट्रिक है और के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। अब इसके अगली टिप्स होने वाली है कंघे को लेकर। अक्सर होता है कि जब कभी हम घर से बाहर जाते हैं किसी शादी वगैरह में, जहाँ पे कि हमने हमें रुकना पड़ जाता है, या मतलब हम दिन भर के लिए भी जाते हैं, सुबह से शाम तक के लिए किसी शादी पार्टी में, और अपने बाल अगर हम बनाने के लिए खड़े हो जाएं तो हमसे कोई भी कंघा मांग लेता है और हम मना भी नहीं कर पाते हैं। तो आपने करना क्या है, आपके पास इस तरीके का टेलकम पाउडर तो रहता ही है, वो तो आप लेके जाते ही होंगे। तो आपने ये जो ना टेलकम पाउडर जो है ना, इसके ऊपर छिड़क देना है कुछ इस तरीके से, और फिर ना इसे क्लीन कर लेना है। और इसे क्लीन करने के लिए हमें एक चीज़ और अपने साथ ले जानी है, अपने पर्स में डालकर कोई पुराना सा ये ब्रश, बस इसी की सहायता से आपको कंघे को क्लीन कर लेना है। आपको साबुन की या पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर आप घर पे आके अच्छे से वॉश कर सकते हैं या अच्छे से क्लीन कर सकते हैं कंघे को, क्योंकि दूसरों के सिर का कंघा लगाना सही नहीं होता है। किसी के सर में कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि बालों में जुएँ हो सकती हैं, डैंड्रफ हो सकता है, तो उससे हमारा हेयर फॉल होता है। तो कंघे को ना इस तरीके से आप क्लीन कर लें। आशा करती हूँ ये टिप्स भी आपको पसंद आई होगी। टिप्स छोटी सी है लेकिन बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो इसमें आपको कोई मेहनत भी नहीं लगेगी और आप कहीं पर भी किसी भी समय अपने कंघे को कंघी को क्लीन कर सकते हैं केवल एक टेलकम पाउडर की सहायता से, और आपके कंघे बिल्कुल फ्रेश हो जाएंगे। तो जब भी आप कहीं बाहर जाएं तो इस तरीके से टेलकम पाउडर और एक पुराना ब्रश अपने पर्स में ज़रूर डाल के लेके जाएं। इसकी अगली टिप्स होने वाली है फ्रेंड मोमबत्ती को लेकर। जब भी घर में लाइट भाग जाती है तो हमारा ध्यान जाता है तुरंत कि मोमबत्ती जला लें, और मोमबत्ती को जलाने के बाद हम करते क्या हैं, डायरेक्ट फर्श पे जला के चिपका देते हैं, जिससे कि मोमबत्ती का मोम पिघलता रहता है और नीचे फर्श पे जमता जाता है। बाद में वो सही से क्लीन भी नहीं होता है, और हम अगर मोमबत्ती को उठाना चाहते हैं तो हमें उखाड़नी पड़ती है मोमबत्ती और फिर हमें दोबारा चिपकानी पड़ती है। तो आपको करना क्या है मैं आपको बता रही हूँ। आपको मोमबत्ती जलाने के बाद एक ना दिया लेना है, जो हमारे घर में इस तरीके से मिट्टी के दिए होते हैं ना, ये वाला आपने ले लेना है। ये देखिए इस तरीके से, तो ये बहुत ही सेफ होता है। अब इसमें आपको ये मोमबत्ती चिपका के रखनी है। तो इससे आपके दो फायदे होंगे। एक तो आपका मोम जो है ना वो मतलब नीचे फर्श पे भी नहीं फैलेगा। दूसरा ये है कि आप इस मोम को जो दिए में इकट्ठा होगा बाद में मोमबत्ती जलने के, इसे दोबारा से भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड आप अपना समय बचा सकते हैं और अपने घर को मतलब गंदा होने से भी बचा सकते हैं और आपका घर भी क्लीन रहेगा। आपकी मोमबत्ती आप दोबारा से जलने के बाद भी रीयूज कर सकते हैं इसके मोम को, क्योंकि इसका मोम पिघल कर दिए में इकट्ठा हो जाएगा। आशा करती हूँ ये टिप्स भी अच्छा लगा होगा। अक्सर होता है क्या, जब भी हम सिलेंडर को यूज करते हैं तो डायरेक्ट नीचे रख देते हैं इसी तरीके से। और अभी सर्दियाँ लगी हुई हैं तो सर्दियों में आपने नोट किया होगा जो गैस होती है बहुत जल्दी जम जाती है। तो आपके साथ बहुत ही खास टिप्स शेयर करने जा रही हूँ जिससे कि आपकी गैस एक तो सिलेंडर में जमेगी नहीं, और जब सिलेंडर में गैस जमेगी नहीं तो आपका सिलेंडर मतलब कि काफ़ी दिनों तक चलेगा भी, क्योंकि गैस जमी रह जाती है और हम सिलेंडर को खाली समझकर उसे मतलब हटा देते हैं और नया सिलेंडर लगा लेते हैं, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं गैस बची रह जाती है। तो आपको सिलेंडर रखने से पहले उसके नीचे एक मोटा सा कपड़ा रख देना है, जैसे कि मैंने रखा है। अब एक काम और करना है, आपके पास कोई puraniswetar हो इस तरीके से, तो वो स्वेटर आपने लेना है और इस स्वेटर को आपको ना इस सिलेंडर के ऊपर से डाल देना है। इससे ये होगा कि जो इसमें मतलब कि ठंडी चढ़ती है सिलेंडर में वो नहीं चढ़ेगी, यानी कि आपका सिलेंडर थोड़ा सा गर्म रहेगा, क्योंकि जो हमारा स्वेटर होता है वो गर्म होता है, बाहर की ठंडी हवा को वो सिलेंडर के अंदर तक नहीं जाने देगा, जिससे कि आपकी गैस जमेगी ही नहीं और आपकी गैस भी ख़राब नहीं होगी। क्योंकि सिलेंडर में जब गैस जमेगी नहीं तो सिलेंडर में गैस बचेगी भी नहीं, जिससे कि आपका नुकसान भी नहीं होगा। और आप इस तरीके से सिलेंडर को अगर ढक के रखेंगे तो आपके सिलेंडर में गैस आराम से आप पूरी की पूरी यूज कर पाएंगे। यहीं तक की थी आज की मेरी वीडियो, आशा करती हूँ आपको पसंद आई होगी। फिर मिलूंगी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए।
राम राम जी।